नमस्कार, मैं हूं सुदीप राजपूत और आप देख रहे हैं News World India. आज हम बात करेंगे क्रिकेट अड्डे में। क्या आपको पता है इस साल वर्ल्ड कप में उतरेंगे पांच डबल सेंचुरी लगाने वाले तीन भारतीय बल्लेबाज, बाकी नौ टीमों में सिर्फ एक प्लेयर। जी हां, ICC one day world cup 2023 का आगाज 5 अक्टूबर को होगा, जबकि फाइनल मुकाबला 19 नवंबर को खेला जाएगा। इसके लिए रोहित शर्मा की कप्तानी में भारतीय टीम का ऐलान भी कर दिया गया है। वर्ल्ड कप में भारत समेत कुल 10 टीमें हिस्सा लेंगी। इन सभी टीमों में कुल चार ऐसे प्लेयर हैं जिन्होंने वनडे में दोहरा शतक जमाया है। भारतीय क्रिकेट टीम इस समय एशिया कप खेल रही है, मगर टीम को इसके बाद अपने ही घर में 2023 का वनडे वर्ल्ड कप खेलना है। इसके लिए भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी कि BCCI ने रोहित शर्मा की कप्तानी में अपनी टीम का ऐलान कर दिया है। इस टीम में एशिया कप में एक भी मैच ना खेलने वाले केएल राहुल की भी एंट्री हुई है, जबकि संजू सैमसन और युजवेंद्र चहल को बाहर का रास्ता दिखाया गया है। मगर आज हम इन सब से हटकर वनडे में डबल सेंचुरी की बात करेंगे। दरअसल इस बार वनडे वर्ल्ड कप में कुल 10 टीमें हिस्सा लेंगी, जिसमें चार ऐसे बल्लेबाज मैदान पर उतरेंगे जो वनडे में डबल सेंचुरी लगा चुके हैं। इनमें सबसे ज्यादा तीन भारतीय टीम में रहेंगे। कप्तान रोहित शर्मा दुनिया के अकेले प्लेयर हैं जो तीन बार डबल सेंचुरी लगा चुके हैं। उनके अलावा शुभमन गिल, ईशान किशन भी दोहरा शतक जमा चुके हैं। इनके अलावा चौथे शतक वीर पाकिस्तान के ओपनर फखर जमा हैं, वो भी वनडे में दोहरा शतक जमा चुके हैं। आपको बता दें, वनडे में अब तक आठ खिलाड़ियों ने कुल दस दोहरे शतक जमाए हैं। इनमें सबसे ज्यादा पांच भारतीय शामिल हैं। वहीं पांच भारतीयों ने वनडे में जो डबल सेंचुरी लगाई है, वनडे में अब तक आठ खिलाड़ियों ने कुल दस दोहरे शतक लगाए हैं। इनमें रोहित शर्मा दुनिया के अकेले ऐसे प्लेयर हैं जिन्होंने वनडे में तीन दोहरे शतक जमाए हैं। रोहित के अलावा भारतीयों में सचिन तेंदुलकर, वीरेंद्र सहवाग, शुभमन गिल, ईशान किशन ने डबल सेंचुरी जमाई है। इसके अलावा न्यूजीलैंड के मार्टिन गुप्टिल, वेस्टइंडीज के क्रिस गेल और पाकिस्तान के फखर जमा ने एक एक बार यह उपलब्धि हासिल की है। उनके अलावा न्यूजीलैंड के मार्टिन गुप्टिल, वेस्टइंडीज के क्रिस गेल और पाकिस्तान के फखर जमा ने एक एक बार ये उपलब्धि हासिल की है। अगर बात की जाए वर्ल्ड कप की, तो वर्ल्ड कप में अब तक दो ही दोहरे शतक लगे हैं। जी हां, वनडे वर्ल्ड कप में अब तक दो खिलाड़ी ही डबल सेंचुरी लगा सके हैं। यह रिकॉर्ड न्यूजीलैंड के मार्टिन गुप्टिल और वेस्टइंडीज के क्रिस गेल के नाम है। दोनों ने 2015 वर्ल्ड कप में यह उपलब्धि हासिल की थी। गुप्टिल ने वेस्टइंडीज के खिलाफ दोहरा शतक जमाया, जबकि गिल ने जिम्बाब्वे के खिलाफ डबल सेंचुरी लगाई थी। चलिए अब बात करते हैं वनडे में डबल सेंचुरी लगाने वाले बल्लेबाजों की।
हम आपको ये भी बताएंगे किस बल्लेबाज ने किस साल और किस देश के खिलाफ कितने रन बनाए। रोहित शर्मा ने 2014 में श्रीलंका के खिलाफ रिकॉर्ड तोड़ दो रनों की पारी खेली थी, तो वहीं मार्टिन गप्टिल ने 2015 में वेस्टइंडीज के खिलाफ दो सौ सैंतीस रन बनाए। अब बात करते हैं वीरेंद्र सहवाग की। सहवाग ने 2011 में वेस्टइंडीज के खिलाफ 219 रनों की पारी खेली थी। क्रिस गेल ने साल 2015 में जिम्बाब्वे के खिलाफ 215 रन बनाए थे। तो वहीं पाकिस्तानी ओपनर जो कि इस समय मौजूदा वर्ल्ड कप पाकिस्तान की टीम में भी हैं, फखर जमा। फखर जमा ने जिम्बाब्वे के खिलाफ 2018 में 210 रन बनाए। ईशान किशन ने बांग्लादेश के खिलाफ 2022 में 210 रन बनाए। वहीं एक बार फिर से रोहित शर्मा के बल्ले से 2013 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 209 रन, श्रीलंका के खिलाफ 2017 में 208 रन निकले थे। अब बात करें शुभमन गिल की, तो शुभमन गिल ने हाल ही में 2023 में न्यूजीलैंड के खिलाफ दोहरा शतक लगाया। शुभमन के बल्ले से 208 रन निकले थे। तो वहीं सचिन तेंदुलकर साउथ अफ्रीका के खिलाफ साल 2010 में 200 रन बनाने में कामयाब रहे। तो चलिए 2023 का वनडे वर्ल्ड कप वाकई में दिलचस्प होने वाला है, क्योंकि अब की इस वर्ल्ड कप में चार ऐसे बल्लेबाज हैं जो कि ये करिश्मा कर चुके हैं, यानी कि दोहरा शतक लगा चुके हैं। क्या आगे भी 2023 वर्ल्ड कप में किसी के बल्ले से दोहरा शतक निकलेगा, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। फिलहाल ऐसे ही वीडियो देखने के लिए आप देखते रहें News World India. अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और हाँ, बगल में जो बेल आइकन है उसको जरूर दबाएं। धन्यवाद।